बीते दिनों प्रदेश वन निगम के पूर्व उपाध्यक्ष व भाजपा नेता सूरत नेगी ने प्रेस वार्ता में माननीय राजस्व एवं बागवानी मंत्री श्री जगत सिंह नेगी जी पर किन्नौर के अंदर सरकारी कर्मचारियों के साथ पक्षपातपूर्ण तबादले किए जाने और उन्हें प्रताड़ित करने का जो आरोप लगा, लगाया है, वो न केवल हास्यप्रद है, बल्कि ये दिखाता है कि किस प्रकार भाजपा नेता सूरत नेगी सत्ता छिन जाने की छटपटाहट में है और किस प्रकार आज दिन तक वो शासन से बाहर हो जाने और किन्नौर की जनता द्वारा नकारे जाने को स्वीकार नहीं कर पाए हैं। ये अजीब विडंबना है कि जिन सूरत नेगी के कार्यकाल में भाजपा शासन में किन्नौर के अंदर तबादलों का एक नेक्सस काम करता था, तबादलों के नाम पर पैसों की उगाही की जाती थी या फिर सरकारी कर्मचारियों को प्रताड़ित कर उन्हें भाजपा में शामिल होने के लिए मजबूर किया जाता था, वो सूरत नेगी आज माननीय राजस्व मंत्री श्री जगत सिंह नेगी जी पर यह आरोप लगा रहे हैं कि वो पक्षपात कर रहे हैं, भेदभावपूर्ण जो है तबादलों को स्वीकृति दे रहे हैं। ये अपने आप में ही एक एक हास्यप्रद वक्तव्य जो है माननीय माननीय मंत्री महोदय पर सूरत नेगी द्वारा लगाया जा रहा है। सूरत नेगी जी ये भूल गए हैं कि किस प्रकार भाजपा शासन में सरकारी कर्मचारियों की उत्पीड़न उत्पीड़न को लेकर शिकायतें आती रही है। कितने ही मर्तबा लोगों ने उन्हें सरकारी कर्मचारियों के साथ भेदभाव और उनको प्रताड़ित करने के लिए जगह जगह घेरा है। किस प्रकार आए दिन तबादलों के रेट लिस्ट प्रदेश के अंदर प्रचलन में आया था और किन्नौर के सैकड़ों हज़ारों जो सरकारी कर्मचारी है उन्हें उठाकर बाहर फेंक दिया गया था। किस प्रकार राजनीतिक भेदभाव के चलते सरकारी कर्मचारी जिनके परिवार वाले कांग्रेस विचारधारा से जो संबंध रखते थे उन्हें प्रताड़ित करने का प्रयास इन्होंने किया। किस प्रकार सापनी के सीनियर सेकेंडरी स्कूल से आठ अध्यापकों का एक साथ तबादला कर कर दिया गया। किस प्रकार सूरत नेगी ने अपने ही गांव के एक कर्मचारी को तीन बार तबादला उनका यहाँ से बाहर किया गया। ये साफ दर्शाता है कि भाजपा नेता सूरत नेगी आज दिन तक इस बात को नहीं स्वीकार कर पाए हैं कि किन्नौर की जनता ने उनके नेतृत्व में कोई आस्था नहीं दिखाई, उनकी लीडरशिप क्वालिटी पर सवाल खड़े किए और उन्हें किन्नौर का प्रतिनिधित्व करने का अवसर उन्हें नहीं प्रदान किया है। वहीं पे माननीय राजस्व मंत्री व बागवानी मंत्री आदरणीय श्री जगत सिंह नेगी जी के सफल प्रयासों से आज प्रदेश सरकार आए दिन बागवानों के हित में फैसले ले रही है। आज जो बागवान और किसानों के हित में प्रदेश सरकार की योजनाएं आ रही है, उसका एक बहुत बड़ा श्रेय माननीय जगत सिंह नेगी जी हैं, माननीय बागवानी मंत्री जी हैं, जो लगातार पिछले तीन महीनों से दिन रात प्रदेश के बागवानों किसानों के हित में फैसले लेने के लिए उनके उत्थान के लिए रेखा को बनाए बनाए, बनाने में लगे हैं। अधिकारियों, कर्मचारियों के साथ लगातार बैठकें कर रहे हैं और वहीं पे जनजातीय क्षेत्रों के उत्थान के लिए, उनके विकास के लिए हर दिन हर विभाग के साथ विचार विमर्श कर, उनके साथ चर्चा कर यहाँ के विकास को नए आयाम देने के लिए रूपरेखा तैयार करने में माननीय राजस्व एवं बागवानी मंत्री लगे हुए हैं। किन्नौर में चौरा से लेकर सुमरा तक किस प्रकार विकास को एक नया स्थान दिया जाए, नए आयाम स्थापित किए जाएं, इसके लिए दिन रात प्रयास माननीय मंत्री द्वारा किया जा रहा है। आज किन्नौर के अंदर हर एक व्यक्ति का जो उनका दर्द है, उनकी तकलीफ़ें हैं, उनकी मांगें हैं, उसको माननीय मंत्री महोदय द्वारा विशेष प्राथमिकता दी जा रही है कि उनके कामों को पूरा किया जाए, उनकी मांगों को पूरा किया जाए। आज हर जो समुदाय है, हर वर्ग विशेष है, हर जाति धर्म के लोग हैं, उनका काम हो, उनकी मांगें पूरी हो, उन्हें सुविधाएं उपलब्ध हो, इस दिशा में माननीय मंत्री महोदय लगातार प्रयासरत हैं। ऐसे में केवल राजनीतिक कुंठा के चलते आपका ये बयान कि दलगत राजनीति के चलते भेदभावपूर्ण जो आज रवैया कर्मचारियों के प्रति माननीय मंत्री का है, ये पूरा पूरा जो किन्नौर है, किन्नौर की जनता है, वो भलीभांति जान रही है, देख रही है और उन्हें मालूम है कि किस प्रकार आज केवल न्याय संगत तबादलों को ही माननीय मंत्री द्वारा स्वीकृति प्रदान की जा रही है। और जो लोग, ये ज़रूर है कि जो लोग सरकारी कर्मचारी जो सरकारी सेवाएं देने के बजाय राजनीति से प्रेरित हैं, राजनीति में अपने ज़्यादा वक्त बिता रहे हैं, उनका तबादला निश्चित रूप से हुआ होगा और ये इसमें कोई बुराई नहीं है। ऐसे लोगों को सरकारी सेवाओं के प्रति अपनी प्राथमिकता सुनिश्चित करनी चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान इस सरकार में रखा जा रहा है। धन्यवाद।
भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।